Makar Sankranti पे बनने वाली टेस्टी हैल्दी खिचड़ी को आप एक बार ज़रूर बनाएं। जैसे ही आप इसे एक बार बनाएंगे, बड़े तो क्या बच्चे भी बार बार इसे बनाने की डिमांड करने लगेंगे।
Hello friends, welcome to Seema Smart Kitchen. आज हम बनाएंगे वीवर रिक्वेस्टेड recipe
khichdi. इसे मकर संक्रांति पे बनाया जाता है। मकर संक्रांति फेस्टिवल को बहुत सी जगह खिचड़ी भी कहते हैं, इसलिए इस दिन खिचड़ी ही बनती है। खिचड़ी वाले मोटे चावल, मूंग दाल, चना दाल और छिलके वाली उड़द दाल, इन सभी को एक घंटे के लिए पानी में भिगा देना है। भीग जाने के बाद सभी को मिक्स कर लीजिए। मिक्स कर लेने के बाद इसका पानी निकाल देना है और फिर कुकर में डाल देना है। कुकर में ही डाल देना है सभी सब्जियों को। मैंने यहाँ पे आलू, मटर, गाजर और गोभी के थोड़े बड़े टुकड़े लिए हैं। आप अपने पसंद के अनुसार कोई और दूसरी वेजिटेबल्स भी ले सकते हैं। इसमें ही डाल दीजिए एक चॉप्ड किया हुआ टमाटर और अब डाल देंगे इसमें सवा दो कप पानी। इस खिचड़ी के लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट कितने लेने हैं इसकी लिस्ट स्टार्टिंग में ही दी हुई है और पानी कितना लेना है ये भी स्टार्टिंग में दिया हुआ है। पानी डाल देने के बाद डाल दीजिए नमक और हल्दी और मिक्स कर लीजिए। कुकर को हाई फ्लेम पे गैस पे रख देना है और वन टीस्पून घी डाल देना है। जैसे ही इसमें एक उबाल आने लगे, उबाल आ जाने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए और कुकर को बंद कर दीजिए। बंद कर लेने के बाद हाई फ्लेम पे एक सीटी होने दीजिए। उसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे दो से तीन सीटी होने देना है। दो सीटी में अच्छे से कुक हो जाता है, पर अगर आपको तुरंत ही कुकर ओपन करना है तो तीन सीटी होने दीजिए। मैंने यहाँ पे दो सीटी होने दी है। कुकर को अपने आप ठंडा होने दिया है। ठंडा हो जाने के बाद इसमें की एक्स्ट्रा जो स्टीम है उसे निकाल दीजिए और कुकर खोल के देखिए। कुकर खोलते ही पूरे घर में इसकी खुशबू फैल जाएगी और तुरंत ही आपको इसे खाने की इच्छा होगी। आप इस खिचड़ी को चला के तुरंत ही सर्व कर सकते हैं घी डाल के, या फिर तड़के के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसमें तड़का कैसे लगाना है। तड़का पैन या कढ़ाई में थ्री टेबलस्पून घी या फिर ऑयल को गर्म कर लीजिए। गर्म हो जाने के बाद हींग और जीरा डाल दीजिए। जैसे ही जीरा थोड़ा सा तड़क जाए इसमें डाल दीजिए ग्रेट किया हुआ लहसुन। साथ ही आप अदरक भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे नहीं डाला है। लहसुन थोड़ा सा गोल्डन हो जाने के बाद इसमें डाल देना है बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अवॉइड भी कर सकते हैं। जब ये थोड़ा सा भून जाए तीस से चालीस सेकंड के बाद इसमें डाल दीजिए लाल मिर्च पाउडर और तुरंत ही डाल दीजिए खिचड़ी के ऊपर और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। लीजिए, तैयार है टेस्टी हैल्दी खिचड़ी मकर संक्रांति स्पेशल। आप इसे ज़रूर बनाएं और अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए।
अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च और हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। लाइक तो आपने कर ही दिया होगा, फ्रेंड्स फैमिली के साथ फटाफट इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Thanks for watching, bye bye.